नीतीश जी के बहुत प्रिय और बहुत नज़दीकी लोग हैं। सत्ता में जब बैठ करके माफिया को संरक्षण मिलने लगे तो कौन पकड़ेगा? Dgp अपने कुर्सी के लिए अपने जिम्मेवारी को छोड़ चुके हैं, तो आप किससे उम्मीद कर रहे हैं?
नमस्कार, N B C twenty four देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक। आज हमारे साथ बात करने के लिए बिहार के नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा हैं। सर, लगातार प्रशांत किशोर यह कह रहे हैं कि नीतीश कुमार एक बार फिर से बीजेपी में आकर शामिल हैं।
नीतीश जी के बहुत प्रिय और बहुत नज़दीकी लोग हैं, तो वो बोल रहे हैं तो उन्हीं से समय और डेट पता करिए।
सर, लगातार शराबबंदी को लेकर भी सवाल खड़ा हो रहा है, बड़े बड़े माफिया पकड़े जा रहे हैं।
सत्ता में जब बैठ करके माफिया को संरक्षण मिलने लगे तो कौन पकड़ेगा? Dgp अपने कुर्सी के लिए अपने जिम्मेवारी को छोड़ चुके हैं, तो आप किससे उम्मीद कर रहे हैं?
तो आपने सुना हमारे साथ विजय कुमार सिन्हा थे, क्या कुछ कहते हैं आपने सुना है। देखिए, विजय कुमार सिन्हा ने सीधा सीधा नीतीश कुमार पर तंज कसा और वहीं तमाम बातें उन्होंने कह दी है। बता दें आपको कि लगातार बिहार में शराबबंदी को लेकर सवाल खड़ा हो रहा है, तो वहीं प्रशांत किशोर लगातार यह दावा कर रहे हैं कि नीतीश कुमार जो है बीजेपी में आकर शामिल होंगे। उसको लेकर तमाम बातें जो है बिहार के नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने कही है। बता दें आपको कि प्रिय माने जाते हैं, विजय कुमार सिन्हा ने यह कहा है कि नीतीश कुमार प्रिय माने जाते हैं प्रशांत किशोर। पहले जो है जदयू में थे प्रशांत किशोर और लगातार जो है बीते दिनों मुलाकात जो है प्रशांत किशोर जो है नीतीश कुमार से कर रहे थे। बता दें आपको कि नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने सीधा सीधा इशारों इशारों में तंज कसा और साफ कह दिया है नीतीश कुमार के तो वही करीबी माने जाते हैं। बता दें आपको कि प्रशांत किशोर लगातार यह टिप्पणी कर रहे हैं कि नीतीश कुमार जो हैं वो कहीं ना कहीं आकर फिर से एक बार बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। बता दें आपको कि जनसुराज यात्रा का जो है प्रशांत किशोर ने शुरुआत किया है, बिहार के तमाम अनेक जगहों पर जा रहे हैं और बिहार भ्रमण कर रहे हैं। वहीं बता दें आपको कि प्रशांत किशोर लगातार बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर बयानबाजी कर रहे हैं, लगातार यह कह रहे हैं कि नीतीश कुमार जो है बीजेपी में शामिल हो जाएंगे। बता दें आपको कि लगातार जो है बिहार में शराबबंदी कानून को लेकर भी जो है कहीं ना कहीं दावा किया जाता है, कहा जाता है कि शराबबंदी कानून, लेकिन कहीं ना कहीं तमाम दावा फैले, लगातार माफिया पकड़ा रहे हैं। उसको लेकर जब हमने सवाल किया नेता प्रतिपक्ष से तो उस पर भी तमाम बातें कही है नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने। फिलहाल आपने सुना तमाम बातें विजय कुमार सिन्हा क्या कुछ कह रहे थे, बिहार के नेता प्रतिपक्ष हैं। बता दें आपको कि बिहार में शराबबंदी कानून जिस तरीके से सात सालों से लागू है, लगातार यह दावा किया जाता है सरकार की तरफ से कि जो शराबबंदी कानून है वो सफल है, कहीं ना कहीं सफल है। लगातार जो है शराब माफिया को लेकिन पकड़ा जाता है और कहीं ना कहीं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का शराबबंदी कानून जो है विफल दिखाया जाता है। वहीं नेता प्रतिपक्ष ने क्या कुछ कहा है डीजीपी को लेकर भी, वो भी आपने सुना है। और भी तमाम खबरों के लिए बने रहे N B C twenty four के साथ। सहयोगी अजय के साथ पटना से अभिषेक की रिपोर्ट।